आज हम son papdi बनाएँगे, चीनी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, गुड़ के साथ हम इसको बनाएँगे। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है। इसको बनाने के लिए हमने सेम कटोरी से सारे इंग्रेडिएंट्स को मेजर किया है। इसमें हमने ले लिया है बेसन, मैदा, गुड़ और रिफाइंड ऑयल। इसके अलावा दो टेबल स्पून हम घी का भी इस्तेमाल करेंगे। आप चाहें तो पूरे रिफाइंड ऑयल में भी इसको बना सकते हो, या फिर आधा घी और आधा रिफाइंड ऑयल में बना सकते हो, या फिर पूरा घी में भी इसे बना सकते हो। घी में बनी हुई मिठाई ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। तो मैंने इसको छान लिया है अच्छे से मैदा और बेसन को, और अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। बनाने के लिए मैंने एक मोटे तले का बर्तन ले लिया है और उसमें अपना जो रिफाइंड ऑयल है इसे हमने डाल दिया है और इसे गर्म होने देते हैं। गर्म होने के बाद मैंने मैंने जो है बेसन और मैदा दोनों इसमें डाल दिया है। और पहले हम आँच तेज़ करेंगे। जब हमारा ये ऑयल और हमारी जो कढ़ाई है वो अच्छे से गर्म हो जाती है, तेज़ गर्म, तो उसके बाद हम मीडियम फ्लेम में इसको लगातार चलाते हुए भूनेंगे, भूनते जाएंगे, छोड़ना नहीं है हमको। यदि हम छोड़ेंगे तो ये नीचे से जलने लग जाता है बहुत ही जल्दी। तो अभी मैंने दो टेबल स्पून इसमें घी डाल दिया है, जिससे कि ये थोड़ा सा गीला हो जाएगा। पहले सूखा था और हम इसको चलाते रहेंगे, भूनते रहेंगे तो ये गीला होते चले जाएगा, हमको चलाने में थोड़ा सा आसानी होगी। और हम लगातार चलाते जाएंगे इसको। देखिए इस तरह का हो गया है, ये लगभग हमारा बनने वाला है। तो अब हम इसको चलाते जा रहे हैं और अब हम अपनी गैस को कर देंगे बंद। और गैस बंद करने के बाद भी हम इसको थोड़ी देर तक चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे से ये जल जाएगा, क्योंकि कढ़ाई जो है अभी भी गर्म है। बस ये अब हम इसको एक तरफ रख देंगे और हम दूसरी कढ़ाई चूल्हे में रखते हैं और इसमें गुड़ डाल देंगे और गुड़ से थोड़ा सा कम हम इसमें पानी डाल देंगे। ये भी मोटे तले का ही होना चाहिए, नहीं तो नीचे से गुड़ जलने लग जाता है। तो अब हम ये गुड़ मेल्ट हो चुका है, इसमें बॉईल आ गया है। और सबसे पहले हम पकाने से पहले एक बार इसे छान लेंगे, क्योंकि गुड़ में इम्प्योरिटी होती है। तो छान लेंगे और फिर से इसको हम गैस पर रखेंगे और इसको पकने देंगे। अब हम इसकी एक थिक चाशनी बनाएंगे। इसमें बॉईल आज आ रहा है और ये पकते जाएगा। थोड़ा सा थिक हो चुका है और बीच-बीच में हम इसको चलाते भी जाएंगे, नहीं तो ये नीचे से लगने लगेगा, जलने लगेगा। तो ये बर्तन छोटा हो रहा है, इसलिए मैं इसको थोड़े से बड़े चौड़े बर्तन में इसको हम डालेंगे तो जल्दी ही ये जो है गाढ़ा होने लगेगा। तो चलाते रहना ज़रूरी है। अभी पतला है तो देखिए थोड़ा ठीक हो गया है। तो मैं इसको देखती हूँ किस तरह का ये हो रहा है। ये ऑलमोस्ट होने वाला है। तो अब हम इसको एक कटोरी में मैंने पानी ले लिया है और उसमें हम इसको एक चम्मच डालेंगे और देखेंगे कि जैसा हमको चाहिए ये वैसा है या नहीं है। गुड़ को ठंडा होने देंगे और इकट्ठा करेंगे इस तरह से।
और ये देखिए, ये इस तरह से खींच रहा है अच्छे से और जब ये सूख जाएगा, ठंडा हो जाएगा तो ये टूटने लगेगा। बस हम, हमको ऐसा ही चाहिए हमारे को। अब हम गैस बंद कर देंगे और थोड़ी देर तक हम इसको और चलाएंगे और उसके बाद अब हम एक ग्रीस लगी हुई, ग्रीस की हुई थाली, हमने घी से पूरी थाली को ग्रीस कर दिया है और इसमें हम इसको डालेंगे। अपनी जो चाशनी है थिक वाली, इसको हम इसमें डाल देंगे। देखिए आप देख रहे होंगे कंसिस्टेंसी इसकी इतनी ही थिक बनानी है। अभी ये गीला हो रहा है, थोड़ी देर में ये सूखने लगेगा अपने आप ही। तो इस तरह का आपने बनाना है और इसमें डालने के बाद हमको इसे ऐसे ही नहीं छोड़ देना है। ऐसे यदि हम छोड़ेंगे तो ये सख्त हो जाएगा जल्दी ही। हमने इसको साइड से उठा के अंदर की तरफ करना है, इस तरह से करते जाना है जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता, थी, थी जो है जैसा हमको चाहिए वैसा नहीं हो जाता। ये ठंडा होते जाएगा और ये गाढ़ा होते जाएगा। तो इसी तरह से हमको करते रहना है जब तक कि ये ठंडा नहीं हो जाता। मैं अभी आपको दिखाऊंगी कि कितना, कितनी देर तक हमको इसको करना है। और देखिए थोड़ा सा ये ठीक हो रहा है, थोड़ी देर हमने और करना है और ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। उसके बाद हम इससे अपनी मिठाई बनाएंगे। इस तरह से हमने साइड से उठाना है और ऊपर ले जाके इसको इस तरह से गिरा देना है। हमने बार बार ऐसा करना है। देखिए अब हमको जैसा चाहिए था वैसा मिल गया है। अब हम इससे बनाएंगे अपनी मिठाई। देखिए इस तरह से इसमें तार बन रहे हैं। ये देखिए इस तरह से गिर रहा है, आप गिरा के देख लीजिए। इस तरह के यदि आपका हो गया है तो अब आपका ये रेडी है मिठाई बनाने के लिए। तो बनाना शुरू करते हैं। और इस बात का ध्यान रखना है कि यहाँ जो हमने भुना है बेसन और मैदा, ये गर्म होना, गुनगुना से, गुनगुना तो होना ही चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए। अब मैंने इलायची पाउडर इसमें डाल दिया है, पहले नहीं डाला तो मैं अभी डाल दे रही हूँ। तो इलायची पाउडर डाल के मैंने मिला दिया है। और अपना जो ये इस तरह का गुड़ है हमारा, इसको हम पूरा का पूरा इसमें डाल देंगे। पूरा गुड़ मैंने इसमें डाल दिया है। और अब हमने करना है ये देखिए इस तरह से हम इस तरह से उठाएंगे, इसका तार बनते जाएगा और इसको चारों तरफ फैलाएंगे। जो Son Papdi के बीच में जो क्रंची होता है ना, क्रंचनेस जो होती है वो इसी की वजह से होती है, क्योंकि जो ये चाशनी है ये जब ठंडी होगी तो ये बिल्कुल सख्त हो जाती है, इसलिए उसके बीच में जो है जो क्रंच आता है वो इसी की वजह से आता है। तो आप इसको उठाते जाइए और इस तरह से करते जाइए। जहाँ जहाँ पर गुड़ है वहाँ पर ये सख्त होते चले जाएगा। और बार बार आप ऐसा कर कर के इसके पतले पतले तार बना दीजिए। तो ऐसा करने से जो है हमारी ये Son Papdi जो गुड़ वाली मैं बना रही हूँ, गुड़ से बनाने के कारण ये काफ़ी हेल्दी भी है। तो मिठाइयाँ आप जो है हेल्दी वाली बना के दिवाली में खाइए।
तो इस तरह से आप बना सकते हो। इसको आप इकट्ठा कर दें। लगभग तार इसके बन चुके हैं। जब ये ठंडा होगा तो ये कई सारे परत परत जो है इसमें आने लग जाएँगे। देखिए आपको दिख रहे होंगे परत इसके। तो अब हमने ज़्यादा नहीं हिलाना है। देखिए इस तरह की ये हो गई है। अब हम इसको जमने के लिए रख देंगे। मैंने इसमें भी घी से घी लगा दिया था इस ट्रे में अच्छे से। तो अब हम इसको फैला देंगे इस तरह से। और थोड़े से कटे हुए मेवे मैं इसके ऊपर डाल दूँगी। कुछ बादाम और कुछ पिस्ते मैंने ले लिए हैं, उन दोनों को मैं इसमें डाल दूँगी। आप अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट से इसमें डाल सकते हो और अभी क्योंकि ये गर्म है तो आप इसको इस तरह से टैप कर दीजिए, टैप करते रहिए ऊपर से भी, ताकि ड्राई फ्रूट्स इसके अंदर चले जाएँ, निकले ना। तो अब इसको ठंडा होने देते हैं। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो हम इसको काट लेंगे। काटने के बाद बस आप इसको पूरी अभी बना के रख दें और दिवाली तक ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छे तरीके से उसको बना रखा है। आप इसको फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं है। आप बाहर पर कहीं पर भी इसको रख दें और पूरे दिवाली भर इसको एंजॉय करें। काफ़ी अच्छी, हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है और काफ़ी आसानी से मैंने बना के आपको दिखाई है। तो आपको कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि अच्छी लगती है तो आप औरों के साथ भी शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.